ठीक है, जहाँ पर बात हो रही है क्या वाकई में जो India है उसके पास में Supreme Court की अलग अलग regional benches होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ज़रा इस मैटर को डिस्कस करते हैं। हुआ दोस्तों यहाँ पर यह कि हाल ही में भारत सरकार ने अपना एक जो रिकमेंडेशन आया था, देखो पार्लियामेंट्री जो कमेटी है उसने एक रिकमेंडेशन दिया था कि Supreme Court की जो बेंच होती है, आपको पता है Supreme Court क्या करता है। वैसे आज के समय पर आपको हमारे देश भर में कई सारे हाई कोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे, है ना, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स आपको अलग अलग देखने को मिलेंगे। लेकिन जब बात करते हैं Supreme Court की, तो Supreme Court केवल देश में एक ही है और वो कहाँ पर है, वो भी यहाँ पर दोस्तों दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा। बट अगर आप देखोगे Supreme Court की जितनी भी बेंच बैठती हैं, बड़े बड़े केसेस को देखती हैं, वो सब दिल्ली के अंदर ही सब कुछ होता है। अब होता यह है कि अगर कोई मान लो दिल्ली से बाहर है, उसको Supreme Court का एक्सेस लेना है तो उसको बहुत परेशानियां होती हैं। तो यहीं पर पार्लियामेंट्री की कमेटी का एक रिकमेंडेशन आया कि Supreme Court की जो बेंच दिल्ली में बैठती है, ऐसे इसकी जगह जगह regional benches और भी होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे साउथ India में एक बेंच बन सकती है, अभी मिडिल वाले पोर्शन में एक बेंच बन सकती है, तो जगह जगह पर इस प्रकार की बेंचेस होनी चाहिए। अगर किसी को Supreme Court जाना है मान लो, तो उसको परेशानी ना हो, अपने आसपास वाले रीजन में ही वो Supreme Court पहुंच जाए, क्योंकि Supreme Court के बेंचेस जब अवेलेबल होंगे तो मामला सही हो जाएगा। तो यहीं पर बार बार बात की जा रही है जुडिशियल प्रोसेस के अंदर में ये एक सुधार होना ज़रूरी है। इससे क्या होगा, जो हमारे सिटीजनशिप हैं, जो सॉरी हमारे जो सिटीजन्स हैं, जो हमारे नागरिक हैं देश के, उनके लिए बहुत आसान हो जाएगा Supreme Court तक पहुंच पाना। और उनका फंडामेंटल राइट है, उनका अधिकार है कि भाई उनको अगर न्याय चाहिए तो वो प्रोवाइड करवाए Supreme Court. तो access to justice as a fundamental right है, उसको पूरा करने के लिए दोस्तों यहाँ पर Supreme Court के अलग अलग regional benches जगह जगह पर होने चाहिए। होता यह है कि साल 2009 में जो हमारी 18वीं लॉ कमीशन की रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट ने भी रिकमेंड किया कि हाँ Supreme Court of India की हमारे देश में कुछ और बेंचेस, कुछ और बैठकें भी अलग अलग जगह पर होनी चाहिए, केवल दिल्ली में ना होकर जगह जगह पर इसको एक्सपैंड करो। अब हमारा संविधान क्या बोलता है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या हैं Supreme Court की सीट को लेकर, जरा ये डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों आर्टिकल नंबर 130 के अकॉर्डिंग जो Supreme Court है ये अभी मैंडेटेड है कि भाई ये दिल्ली के अंदर ही बैठेगा, लेकिन कुछ और लोकेशंस में भी यहाँ पर ये अपनी बैठक कर सकते हैं, लेकिन प्रेसिडेंट की अप्रूवल के माध्यम से। तो जब है प्रोविजन, ये और जगह पर regional benches बना सकते हैं, तो क्यों नहीं बनाए जाए, बनानी चाहिए। बट क्यों बनानी चाहिए, रीजन क्या है? यहीं पर राइटर मेंशन करते हैं कि भाई क्योंकि अभी जो Supreme Court का सेंट्रलाइजेशन है इससे कई दिक्कतें पैदा हो रही हैं। अब Supreme Court का सेंट्रलाइजेशन मतलब क्या है कि भाई वो दिल्ली में ही केवल आपको Supreme Court प्राप्त हो सकता है, उसके अलावा कहीं पर आपको Supreme Court का एक्सेस नहीं मिलेगा। आपको कहीं पर Supreme Court पहुंचना है, कोई केस है तो आप दिल्ली में ही जाओगे, तो इससे दिक्कतें हो रही हैं। बाकी Supreme Court में दोस्तों अपना कैपेसिटी और कई सारे इश्यूज और भी प्रेजेंट है। फॉर एग्जाम्पल आज Supreme Court में 34 जज अवेलेबल हैं। जज कितने हैं Supreme Court में? 34। हमारे देश की आबादी मतलब कह सकते हो बहुत ज़्यादा।
और दूसरी बात यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये चौंतीस सीट्स जो जज की हैं वो पूरी फुल भी नहीं है। इकतीस जज वैसे यहाँ पे आप देख पाओगे including chief justice of India जो कि यहाँ पर Supreme Court ऑफ India में वर्क कर रहे हैं। अब लोग कम है तो इससे क्या हो रहा है, हमारे Supreme Court की कैपेसिटी, उसकी जो कैपेबिलिटीज हैं वो कम हो जाती हैं, प्लस न्याय देने की जो यहाँ पर कह सकते हो कि स्पीड है वो भी कम हो जाती है। तो पहला इशू तो ये है। दूसरा यहाँ पे आता है लॉन्ग वे फॉर आउटसाइडर्स। जैसे मैंने बोला, अब जो लोग दिल्ली में हैं वो Supreme Court को आराम से एक्सेस कर सकते हैं थोड़ा ट्रैवल करके, लेकिन जो लोग दिल्ली से बाहर हैं उनको अगर जस्टिस चाहिए तो वहां पे बहुत लंबा ट्रैवल करके जाना पड़ेगा। वही चीज़ उनके लिए एक्सपेंसिव बन जाएगी। और फिर तीसरा यहाँ पर प्रॉब्लम इग्नोर्ड अनप्रिविलेज्ड। ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा बेसिकली लोगों के लिए जो रिमोट एरिया में प्रेजेंट है आज के समय पर। ऐसे एरियाज जहाँ पर कोई प्रॉपर कनेक्शन नहीं है, ऐसे कई सारे एरियाज हैं, प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं है, रोड की फैसिलिटीज़ नहीं है, इंटरनेट की फैसिलिटीज़ नहीं है, तो वहाँ का व्यक्ति तो आज सोचता भी नहीं है कि भाई वो Supreme Court रीच कैसे करेगा या जाएगा। तो भाई हर एक व्यक्ति के पास में एक्सेस होना ज़रूरी है। और फिर एक और चीज़ यह है भाई, Supreme Court के पास में अगर अलग-अलग बेंचेस होंगी देश भर में तो क्या होगा, जो केसेस पेंडिंग पड़े हैं वो जल्दी निपट सकते हैं, जो बर्डन है कोर्ट के पास में वो भी यहाँ पे आज के समय पर कम हो सकता है। इसी को लेकर जो ये पूरा एडिटोरियल है ना, इसमें दोनों राइटर आपस में भिड़े हुए हैं। कुछ आर्ग्यूमेंट्स फेवर में है कि हाँ होना चाहिए, कुछ आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट में है कि नहीं होना चाहिए। अब फेवर वाले क्या बोलते हैं? फेवर वाले यहाँ पर बोलते हैं कि बिल्कुल अगर Supreme Court की कुछ और बेंचेस ओपन कर दी जाएंगी देश में अलग-अलग जगह पर तो जजेस की संख्या बढ़ानी होगी, जजेस की संख्या बढ़ेगी, अपॉइंटमेंट बढ़ेंगे, तो इससे जस्टिस की डिलीवरी तेज होगी, प्लस जो केसेस पेंडिंग पड़े हैं वो कम होंगे। समझ गए? तो ये एक चीज हो गया। उसके बाद अगेंस्ट में अगर हम बात करेंगे तो उनका कहना यह है कि भाई ये जो काम होगा ना, इसमें बहुत सारा कॉस्ट आएगा और प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी, Supreme Court का नेचर थोड़ा सा बिगड़ जाएगा जैसे आज के समय पर है, ठीक है, तो इसमें कॉस्ट भी आएगा, मनी बहुत ज़्यादा यहाँ पर हमको आ, कह सकते हो बहाना पड़ेगा पैसा, उसके बाद ही सारा काम हो पाएगा। तो ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर कुछ आर्गुमेंट्स इस बॉडी में लगे हुए हैं। बाकी आपके क्या डिसीजन है, आप भी यहाँ पे अपने पॉइंट ऑफ व्यूज को मेंशन कर सकते हो।